हेलो दोस्तों, बहुत से नए स्टूडेंट जो हैं टेलीग्राम में जुड़े हैं और उनका यही सवाल है कि सर अभी तो तैयारी चालू ही किए हैं और आप जो हैं MAINS का क्वेश्चन दे दिए हैं लिखने के लिए। तो दोस्तों मैं दो बात कहना चाहूँगा। पहला बात देखिए, एग्ज़ाम जो है मतलब ये सितंबर में होने की संभावना है और उसके बाद MAINS के लिए बहुत कम समय मिलने वाला है। तो हम अगर जुलाई से भी फुल फ्लेज पीटी के लिए लगते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो जून का महीना जो है ये अच्छे से जो है, ठीक है, MAINS राइटिंग, MAINS का आंसर कैसा लिखना चाहिए उसका आइडिया ले लीजिए, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं होगा अगर जुलाई से फुल फ्लेज जो है आप पीटी के लिए लगेंगे, क्योंकि एग्जाम जो है वो सितंबर फर्स्ट वीक ऐसा होने का संभावना है, ठीक है। तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। दूसरी बात, टेक्नोलॉजी का जमाना है, आपको बस समय निकालना है। एग्जाम्पल के तौर पे कल मैंने जो क्वेश्चन दिया था, मतलब जो आपको संडे को जमा करना है, वो है आपका डीपीएसपी, यानी कि directive principle of state policies, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। तो आपको जो नया स्टूडेंट है कैसे इसका जवाब लिखे, ठीक है। तो आप जो है अब इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, तो सीधे अगर किताब में लक्ष्मीकांत में जाइएगा तो कुछ समझ में नहीं आएगा। आपको करना क्या है, आपको यूट्यूब पे जो है स्टडी लवर्स करके एक चैनल है, फिर वीर करके चैनल है, वहां पे जो है आपको जाना है, ठीक है। और आपका दृष्टि में भी बहुत अच्छा समझाया है। और डीपीएसपी को जो है समझना है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये होते क्या हैं, ठीक है। मतलब ये गाइडलाइंस दिए गए हैं स्टेट को, क्योंकि भारत एक कल्याणकारी राज्य है और आप जानते ही हैं कि भारत में एक बहुत बड़ी आबादी है, ठीक है, जिसके मतलब खाने का भी ठिकाना नहीं है, और भारत एक कल्याणकारी राज्य है। तो भारत को सबको, मतलब हमारे देश को सबको साथ लेके चलना है, खासकर जिनके पास कुछ भी नहीं है उन पे तो विशेष ध्यान देना ही देना है। फिर जो है कमजोर वर्ग हो गए, S C, S T, women, children, तो इनके लिए भी राज्यों को जो है निर्देश दिया गया कि आपको उचित ख्याल रखना है और मतलब इनका फिर मतलब कल्याण करना है। तो इसके ये सब मतलब डीपीएसपी में मेंशन किया गया है। और आपका कहाँ से कहाँ तक है, आपका आर्टिकल 36 से लेके 51 तक जो है ये मेंशन किया गया है। तो पहले आपको अच्छे से समझना है और वीडियो पॉज कर करके देखना है, एक ही बार में नहीं, नहीं तो मतलब बाउंसरे चल जाएगा। आराम आराम से करके देखना है और मतलब उसको सोचना है कि हाँ भाई डीपीएसपी कौन चीज़ है, किस लिए बनाया गया, इसका मकसद क्या है, ठीक है। तो इसका मकसद है सोशल इकोनॉमिक जस्टिस, ठीक है।
मतलब आर्थिक और सामाजिक न्याय, ठीक है, और इक्वालिटी भी, सोशल इकोनॉमिक इक्वालिटी भी लाना इसका मतलब मेन मकसद है। और हम जो ये अलग अलग चीज़ देखते हैं, फिर आपका मिड डे मील स्कीम हो गया, आंगनवाड़ी हो गया, उसके बाद जो है आ, विलेज का भी मतलब जो ध्यान देना हो गया, उसके बाद वन्य जीव संरक्षण के लिए जो भी कानून बने हैं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि जो डीपीएसपी है वो खुद से जो है जस्टिसाइबल नहीं है, तो उसके लिए क्या होता है, उसके लिए कानून बनाना पड़ता है, ठीक है, उसके लिए कानून बनाना पड़ता है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत जो है डीपीएसपी, उसको लागू करने के लिए जो है कानून बनाना पड़ता है, तब जाके बात बनती है। फिर जैसे जो है वेजेस में भेदभाव होता था, महिलाओं को कम, मतलब एक का पर्टिकुलर काम के लिए मान लीजिए मेल को इतना मिल रहा है तो फीमेल को कम मिलता था, तो उसका आपका इक्वल रिम्यूनरेशन एक्ट बनाया गया था। हालांकि अभी तो सब मतलब कोडिफाई कर दिया गया है, लेकिन ऐसा ऐसा चीज़ मतलब अलग अलग डीपीएसपी को इम्प्लीमेंट कराने के लिए जो है अलग अलग कानून बना है, ठीक है। तो उसी पे बेस्ड मेरा क्वेश्चन है। तो आपका जो है दोस्तों 50% काम जो है, 50% काम जो है आपका यूट्यूब देखने से हो जाएगा और एक बार देखने से काम नहीं चलेगा। जो नए स्टूडेंट हैं या थोड़ा दिक्कत आएगी, थोड़ा परेशानी होगी। और देखिए स्टार्टिंग में क्या होता है ना कि जब हमको अपने कंफर्ट जोन, मतलब अभी हम एक अपना पर्टिकुलर लाइफ जी रहे हैं, वही अपना आराम से इंस्टाग्राम चलाओ, व्हाट्सएप चलाओ, थोड़ा बहुत पढ़ाई कर लो, ऐसा कर रहे हैं। और अब जो है जब ज़्यादा मतलब पढ़ाई करना होगा तो आपको स्टार्टिंग में मतलब बॉडी कोई भी नया चीज़ रजिस्ट करता है, ठीक है, उसको करने का मन नहीं करता क्योंकि आपका एक पर्टिकुलर टाइम टेबल चलते आ रहा है। लेकिन आपको यही सोचना है कि नहीं यार, अगर हम सिविल का सोचे हैं, अगर हम JPSC का सोचे हैं, तो अगर हम मेहनत नहीं करेंगे तो फिर हम मतलब पीछे रह जाएंगे, ठीक है, मेरा नहीं हो पाएगा। और जब ये डर आपको रहेगा दोस्तों, जब ये डर रहेगा तो अपने आप फिर देखने का मन करेगा। हाँ, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आता है तो आपको जो है सोचना कि ये नॉर्मल है, परेशान नहीं होना है। और खुद पे जो है वो हमेशा हमेशा भरोसा रखना है, ठीक है, खुद पे कभी डाउट नहीं करना है, ठीक है। हो सकता है आपके चाचा जी कह दे, हो सकता है आपके पड़ोसी कह दे, हो सकता है आपका कोई और जो नियर डियर वन है वो कह दे कि तुमसे हो पाएगा, ठीक है, तुम कर पाएगा, अभी तक तो तुम कॉलेज तक कुछ कर नहीं पाया, कॉलेज तक का पढ़ाई में, ठीक है। तो एकदम वो सब बात को ध्यान नहीं देना है, क्योंकि कॉलेज तक आप एक अलग इंसान थे और जो कंपटीशन एग्जाम है और जो एकेडमिक्स एग्जाम है, दोनों जो है दोनों में अंतर होता है, ठीक है।
कोई जो है स्कूल में जग जाता है, वो स्कूल से अच्छा परफॉर्म करने लगता है। कोई जो है कॉलेज में जागता है, वो मतलब कॉलेज में अच्छा परफॉर्म करने लगता है। कोई जो है कॉलेज ख़त्म करने के बाद जगता है, उसको एहसास होता है कि नहीं यार हमको करना है। कोई जो है मतलब जॉब में जाने के बाद, शादी हो जाने के बाद जगता है, कोई दिक्कत नहीं है। जब जागो तभी सवेरा। अरे पचास साल के नहीं ना हो गए हैं, ठीक है, और जिंदगी जो है हमारी है, ठीक है, लाइफ जो है हमारी है, तो मतलब ना दूसरों के डर से, ठीक है, या फिर असफलता के डर से हम कोशिश ही नहीं करें तो बाद में बहुत अफसोस होगा, ठीक है। क्योंकि देखिए मतलब ना where there is a will there is a way, ठीक है। जब हम एक कदम बढ़ाते हैं ना तो ऊपर वाला जो है चार कदम बढ़ाता है। आपको अपने आप जो है वैसे लोग मिलने लगेंगे, वैसा आइडिया मिलने लगेगा, वैसा गाइडेंस मिलने लगेगा। तो एकदम दोस्तों, एकदम जो है आपको फेथ रखना है, सबसे बड़ी बात है फेथ रखना है, और एकदम सोचना है कि नहीं यार हम तो MAINS लिखेंगे और उसको निकालेंगे भी, ठीक है। बहुत लोग इसलिए भी नहीं लिख रहे हैं कि पीटी का तो ठिकाना नहीं है सर, MAINS का जवाब क्या लिखे, ठीक है, पीटी का तो ठिकाना नहीं है, MAINS का जवाब क्या क्या लिखे। तो यार उम्मीद पे दुनिया कायम है, ठीक है, उम्मीद पे दुनिया कायम है। अगर तुमको होप है, ट्रस्ट है, तो सब चीज़ है, ठीक है। और अगर तुम जो है मतलब एक डाउट करोगे ना तो पचास डाउट आ जाएगा। तो इसीलिए ये हमेशा सोचना है, चाहे आपकी जैसी भी अभी तैयारी हो, आपको ये सोचना है कि नहीं यार एक दिन तो हम MAINS लिखेंगे, ठीक है, MAINS हमको लिखना ही लिखना है, तो हम मतलब अभी से क्यों ना देखें, ठीक है, अभी से हम क्यों ना देखें, क्योंकि अभी जो है पीटी का प्रेशर नहीं है। जैसा मतलब न्यूज़ मिली है कि पीटी का जो एग्ज़ाम है वो सितंबर पहले हफ्ते में, फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में हो सकता है, ठीक है। एकदम एक्यूरेट नहीं है, लेकिन जैसा रांची से सुनने को मिल रहा है मैं वैसा बता रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। ये मत बोलिए कि अमित सर आप बोले थे कि सितंबर फर्स्ट वीक में हुआ और सितंबर लास्ट में हुआ, क्योंकि अभी बहुत फैक्टर है, ठीक है, बहुत फैक्टर इसमें इंक्लूड करेगा कि जो अपना कोविड है, माता रानी जो है उसको मतलब अब और बढ़ने ना दे, कोई मतलब ऐसा वेव ना आए जिससे काफ़ी डिस्टर्बेंस हो। तो और भी फैक्टर्स हैं, लेकिन जैसा अभी न्यूज़ सुनने को मिल रहा है कि जैसे अभी कंट्रोल हो रहा है, ठीक है, तो मतलब सितंबर में जो है, ठीक है, क्योंकि जो भी कोविड का लहर आ रहा है तो दो तीन महीने का गैपिंग हो रहा है, तो मतलब वही है कि जैसे अब कंट्रोल हो रहा है सिचुएशन, तो गवर्नमेंट मतलब सोची कि नहीं हम पीटी का एग्ज़ाम ले लें, ठीक है, तो सितंबर फर्स्ट वीक में जो है पीटी का एग्ज़ाम हो जाना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो ये एकदम हाई टाइम है, ठीक है, क्योंकि अभी आपने जो है दो तीन महीने लगाए हैं पीटी के लिए, तो आराम से आपका जो है फिफ्टी परसेंट रिटेन है। जुलाई से भी लगेंगे ना, ठीक है, पाँच दस जुलाई से भी लगेंगे तो आराम से जो है पीटी का कवर हो जाएगा। लेकिन ये मौका जो है जून में, ये आइडिया एक ले लेने का है कि MAINS का होता कैसा है, क्योंकि बहुत लोग जो है अभी पीटी स्टेज में ही अटके हुए हैं, ठीक है, पीटी के ही चक्रव्यूह में अटके हैं, ठीक है। और मैं आपके सामने सबसे बड़ा एग्जाम्पल हूं, ठीक है, सबसे बड़ा <laughs> एग्जाम्पल हूं कि मतलब मैं यही हमेशा सोचता था कि मतलब जैसे मैंने दो बार एग्जाम दिया, जब बैंक में था तभी दो बार मैंने जो है आ, सिविल का एग्जाम दिया और दोनों बार पीटी में ही फेल हो गया। तब मैं बैंक में ही काम करता था, तो मैं सोचा कि यार मतलब पीटी ही मेन है, पीटी निकल जाएगा ना तो MAINS धुआं धुआं कर देंगे। लेकिन मेरे प्यारे दोस्त ऐसा नहीं है। नो डाउट पीटी में बहुत कंपटीशन है, लेकिन अगर थोड़ा बहुत आइडिया आपको नहीं लगेगा, अभी से नहीं रहेगा, और आप सोचेंगे कि हम जो है सीधे पीटी पास करेंगे और तीन महीने में एकदम धुआं धुआं कर देंगे, तो ऐसा नहीं होगा प्यारे दोस्तों, ठीक है, ऐसा नहीं होगा। तो यही मौका है, ठीक है, यही मौका है जब छक्का मारने का है, ठीक है, यही मौका है आराम से जो है। और टेलीग्राम ग्रुप में बहुत एक से बढ़कर एक स्टूडेंट, कोई रेलवे का, कोई एसएससी का, आम, कोई कोई ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो मतलब यूपीएससी इंटरव्यू में दो बार पहुंचे हुए हैं, तो मतलब उन सबका आपको आंसर देखने का मौका मिलेगा और खुद को जज करने का मौका मिलेगा। तो ये बहुत सही है। उनके आंसर देखिए, आप अपने आंसर देखिए, कंपेयर कीजिए, वो क्या लिखे हैं, हम क्या मतलब नहीं लिखे हैं, ये सब कंपेयर कीजिए। तो मैं वही कह रहा था कि जो नए स्टूडेंट हैं वो आंसर राइटिंग कैसे करें, तो पहले जो है वो यूट्यूब में जो भी टॉपिक दिए हैं उसको जो है तीन चार बार आराम से देखिए, आपका फिफ्टी परसेंट काम हो गया। और जब भी कुछ पढ़ते लिखते हैं, पढ़ते या देखते हैं या लिखते हैं, तो आप मतलब सोचना है कि अच्छा हाँ ये मुद्दा क्या है, डीपीएसपी कौन चीज़ है, इसमें क्या बताया गया है, किस लिए है, क्या पर्पस सॉल्व करता है। फिफ्टी परसेंट काम हो गया। अब जो फिफ्टी परसेंट काम रह गया है उसका जो है आप क्या करिए, अब जो फिफ्टी परसेंट काम रह गया है उसको जो है आप फिर लक्ष्मीकांत, ठीक है, लक्ष्मीकांत से करिए, उसको भी तीन चार बार पढ़ना है। हर पेज के बाद रुकिए और सोचिए इस पेज से हम क्या सीखे, क्या समझे। ये सही पढ़ने का तरीका होता है। ये नहीं कि बस रैंडम जो रीड कर रहे हैं, रीड करना और अंडरस्टैंड करना दोनों अलग अलग चीज है दोस्तों, तो इसको ध्यान रखना है और लक्ष्मीकांत को अच्छे से पढ़ना है। डीपीएसपी का जो अभी जो भी चैप्टर दिए हैं, अभी जैसे डीपीएसपी दिए हैं तो उसको करना है और उसके बाद जो है समझ के आंसर लिखना है, ठीक है, तब आइडिया आपको लगेगा दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद है आपको जो है समझ में आया होगा कि अब जून में जो है क्या करना है, जून में हमको क्या करना चाहिए, ठीक है। और जो लोग नहीं ज्वाइन किए टेलीग्राम ग्रुप, मेरा यही नंबर है nine one zero two nine eight double three six two, nine one zero two nine eight double three six two. इसको जो है इसमें मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको ऐड कर दूंगा। और टेलीग्राम ग्रुप बहुत अच्छे से चल रहा है माता रानी की कृपा से, और बहुत अच्छे अच्छे स्टूडेंट वहां पे हैं और बहुत जबरदस्त आंसर लिख रहे हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन दिया जा रहा है, किसी में एक दिन का टाइम मिल रहा है, किसी में दो दिन का टाइम मिल रहा है, तो ऐसे और आपको जो है काफी कुछ, काफी कुछ सीखने को मिलेगा। और यही महीना है, जून ही है, जुलाई से जो है फिर पीटी का प्रेशर आ जाएगा, तो फिर मौका नहीं लगेगा दोस्तों, ठीक है। All the best.